हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं बहादुर कहानी का सारांश आपको बोर्ड परीक्षा में किस प्रकार लिखना है जिससे कि आपको पाँच में पाँच नंबर मिल पाए। तो मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूं कि मैं ये ट्रिक लगा के अपनाया था, यानी कि यही ट्रिक जो मैं आपको बताने वाला हूं, इसी ट्रिक से मेरे सत्तानवे परसेंट बोर्ड परीक्षा में आए थे। और इस कहानी मान लीजिए आपको पाँच नंबर क्लियर करने के लिए आपको मैं बता रहा हूँ कि आपको किस प्रकार लिखना है। तो आप वीडियो को जरूर देखिएगा, मात्र तीन मिनट की वीडियो होगी, इसमें सारा कुछ आपको डिटेल में बता दूंगा कि आपको बोर्ड परीक्षा में यदि कहा-, बहादुर कहानी के बारे में कुछ भी नहीं पता है तो यही मुख्य मुख्य पॉइंट आपको लिख देना है, जिससे आपको पू-, पूरा पूरा पाँच नंबर मिल जाएगा। तो आइए फटाफट देख लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये चीज़ें, यानी कि जो ये लाइन मैं लिखा हूँ यही लाइन आपको जरूर लिखनी है। ये लाइन मैं भी बोर्ड परीक्षा में लिखा, यही कहानी से मुझे लगता है कि एग्जाम ने मुझे पूरा पूरा नंबर दे दिया था। और लगभग सत्तानवे परसेंट कम नहीं होते हिंदी में, सिर्फ तीन नंबर जो राइटिंग वगैरह पे कटे होंगे वही सत-, यानी कि तीन नंबर कटे होंगे, यानी कि पूरा पूरा मिल गया। और फ्रेंड्स, एक कहानी के जो हेडिंग है, मैं इस कहानी के हेडिंग के बारे में भी आपको मैं बता दूं कि उसमें क्या क्या चीज़ें लिखनी होती है। तो ये पहले देख लीजिए इसमें क्या लिखना है। लिखना है कि हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ कथाकार अमरकांत द्वारा लिखित कहानी बहादुर वस्तुतः एक मध्यमवर्गीय परिवार में नौकर के साथ परिवारजनों द्वारा, यानी कि आपको इस प्रकार लिख देना है। और असभ्य व्यवहार की कहानी है। इसमें यह भी स्पष्ट किया गया कि कहानी की प्रत्येक व्यक्ति की अपनी निश्चित गरिमा होती है। आप जानते हैं कि यदि आपको कोई टॉर्चर कर रहा लगातार तो आप उस, उसको जवाब ना देने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको जब बार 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 टॉर्चर करेगा तो आप उसको जवाब दे ही दे देंगे। तो ये चीज़ें हो गई होगी। और इसी प्रकार आपको मतलब ये चीज़ें जरूर लिखेंगे, हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ कथाकार अमरकांत द्वारा लिखित कहानी बहादुर, यानी कि आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स, हम लोग बात करते हैं कि जो हेडिंग में आपको क्या लिखनी है। हेडिंग सबसे पहले आपको लिख देना कि कहानी का सारांश इस प्रकार है, ये चीज़ जरूर लिख देना। और लिखने के बाद फ्रेंड्स इस प्रकार लिखेंगे कि दिल बहादुर से बहादुर बनने की प्रक्रिया क्या थी। तो ये यानी कि ये हेडिंग है फ्रेंड्स, बहुत ही महत्वपूर्ण हेडिंग है। इस हेडिंग को मैं बनाया हूँ और यही हेडिंग आपको लिखना भी है। और फ्रेंड्स इसमें हेडिंग के अंतर्गत क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे कि दिल बहादुर बारह से तेरह वर्ष का पहाड़ी, यानी मैं शॉर्ट में बताया हूँ कि इसी प्रकार आपको लिख देना, यानी कि यही पॉइंट जरूर याद कर लेना, यानी कि जो बारह तेरह वर्ष का लड़का है उसकी माता गुस्सैल थी, पिता सेना में थे, ये चीज़ आपको याद कर लेनी। इसी से आप बना के लगभग दस उस लाइन का लिख सकते हैं आराम से। मैं आपको बता दूँ कैसे लिखना है कि न-, दिल बहादुर एक बारह से तेरह वर्ष का पहाड़ी नेपाली लड़का है, उसके पिताजी सेना में थे और किसी युद्ध के दौरान उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। उसकी माता बहुत ही गुस्सैल थी, जिससे, जिससे उसकी बहुत ही पिटाई करती थी और वह पिटाई के डर से भागकर किसी मध्यमवर्गीय परिवार में नौकरी कर लेता है। देखिए जैसे मैं आपको बता रहा हूँ इसी प्रकार आपको ये पॉइंट याद कर लेना है, इसी प्रकार आपको लिख देना है। जी, जी हाँ दोस्तों। फ्रेंड्स, हमारी अगली हेडिंग है कि परिश्रमी हंसमुख बहादुर। आप जानते हैं कि इसके बारे में आपको क्या लिखना है। सबसे पहले आप हेडिंग को सबसे पहले ही उसको अंदर लिख दीजिएगा, यानी कि बहादुर बहुत ही परिश्रमी हंसमुख लड़का है, वह घर के सभी सदस्यों की सभी आवश्यकताओं की पूरी करता है, यानी कि किसी को यदि पानी चाहिए तो पानी देता, यदि उसे मान लीजिए कुछ भी घटता है उसका जूता पॉलिश करना, जूता पॉलिश करता था। घर के सभी कार्यों को वह Bahadur ही करता था, कपड़ा भी धोता था, खाना भी बनाता था। ये चीज़ें आप ऐसे बना करके लिख देंगे, ठीक है। अब अगली हेडिंग को आपके उसके बारे में क्या लिखना है, किशोर की बदतमीजी, यानी किशोर के साथ जो निर्मला का छोटा पुत्र है किशोर, बहुत ही ज़्यादा बिगड़ा हुआ लड़का, यानी कि बहुत ही हरामी लड़का है। और इस प्रकार मतलब आप बढ़ा चढ़ा उसमें कुछ भी लिखिए, ठीक है। बस हेडिंग जो है बहुत ही सुंदर तरीके से लिखनी है हेडिंग। और उसके बाद वह शान शौकत में रहता था तथा उसे गाली देता था, और एक दिन वह बीच में जो गाली देते हुए उसे सुअर का बच्चा बोल दिया, जिससे Bahadur जो नाराज़ होकर के सभी काम को छोड़ करके बैठ गया और फिर काम करने को राजी नहीं हुआ। और इसी प्रकार हम लोग अगले हेडिंग को डाल देंगे कि निर्मला के रिश्तेदार द्वारा चोरी का आरोप लगा, यानी कि Bahadur पर बहुत ही झूठी झूठी चोरियां लगाई जा रही थी कि तुम बहुत चोर हो, ये चीज़ें, मतलब आप इसके बारे में कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। बस आप हेडिंग जरूर डाल दीजिएगा। उसके बाद अगली हेडिंग को कैसे लिखना है कि Bahadur का घर से भाग जाना है, यानी कि Bahadur जो वह मतलब एक बार उसे सील टूट गई थी, सील टूटने के बाद वह मार खाने की डर से Bahadur घर को छोड़कर भाग गया, यानी कि वह अपना सामान भी नहीं ले गया था और सारा सामान छोड़ करके वह घर से भाग गया। इसी प्रकार बस इतना ही लिख देंगे और आपको पूरा ये लगभग ढाई पेज में लिखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। मान लीजिए आधे पेज में तो ये चीज़ें हो गई और मान लीजिए दो एक पेज में दो हेडिंग कर दीजिएगा, उसमें आप बढ़ा चढ़ा के लिख दीजिएगा, ठीक है। और इसी प्रकार आपको पूरा पूरा नंबर मिल गया होगा, मिल जाएगा। और फ्रेंड्स यदि आपको कोई दिक्कत हो वीडियो में तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं आपको अगली वीडियो में सुधार के दूंगा, ठीक है।